Hey guys, welcome back to my YouTube channel Mind Heist Nursing. Students, आज हम देखेंगे Characteristics Of Urine. Okay, तो हम लोग देख रहे हैं आजकल Physiology Of Urinary System, जिसमें मैंने आपको फॉर्मेशन ऑफ यूरिन बताया था। उससे पहले मैंने आपको नेफ्रॉन के सारे स्ट्रक्चर विथ एक्शन विथ उसके जो भी फंक्शन होते हैं वो मैंने एक एक पार्ट के साथ आपको बताया था विथ डायग्राम। ओके, तो आज हम देखेंगे Characteristics Of Urine. तो ये मेरा शायद लास्ट होगा फिजियोलॉजी में, क्योंकि अभी तक मैं सब कुछ बता चुकी हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इन ट्वेंटी फोर आवर्स, ठीक है, यानी कि ट्वेंटी फोर आवर्स में जो, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हमारा जो किडनी है वो काम करता है। कैसे कि जो कॉम्प्लेक्स किडनी है अपने ग्लोमेरुलाई के थ्रू अप्रॉक्स वन फिफ्टी से वन एटी, यानी कि one fifty to one eighty litre blood plasma को ट्यूबुलर में फिल्ट्रेट करता है। ओके, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये देखिए one fifty to one eighty litre of blood, blood plasma through their glomeruli into the tubule, यानी कि जो ट्यूब्यूल है, मैंने हमने जो देखा था नेफ्रॉन में, उसमें वो कम से कम एक सौ पचास से एक सौ अस्सी लीटर तक का वो ब्लड को, ब्लड प्लाज्मा को क्या करता है, वहाँ पे फिल्टर करता है किडनी से। ठीक है, फिर हो गया डेली, इसका जो डेली वॉल्यूम है, ठीक है, वो डेली वॉल्यूम कितना है, ट्वेंटी फोर आवर्स में केवल वन पॉइंट ज़ीरो से वन पॉइंट एट लीटर यूरिन का प्रोडक्शन होता है। ठीक है, ट्वेंटी फोर आवर्स में। कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं, जो यूरिन कंटेन नाइट्रोजीनियस वेस्ट होता है उसमें एंड अननीडेड सब्सटेंसेस होते हैं जो कि यूरिन के थ्रू हमारे बॉडी से आउट हो जाते हैं, जो कि मैंने आपको पहले ही बता चुकी हूँ फिजियोलॉजी में। फिर है कलर, तो जो, जो यूरिन का जो कलर होता है, यानी कि जो फ्रेशली वॉइडेड यूरिन होता है उसमें उसका जो जनरली वो क्लियर होता है और लाइट पेल से डार्क येलो कलर का होता है। ओके, then colour क्या होता है कि जब वो फॉर्म हो रहा होता है, यानी कि जब वो बन रहा होता है तो यूरिन उस समय क्या होता है, स्टेराइल होता है और थोड़ा स्लाइटली एरोमेटिक भी होता है। ठीक है, लेकिन इसे अगर इसे क्या किया जाए, प्लेस कर दिया जाए, इसको स्टैंड कर दिया जाए, उसको होल्ड करके रखें मतलब थोड़ा, तो ये क्या करता है, इसमें अगर इसको स्टैंड कर दिया जाए तो ये यूरिन के सॉल्यूट पर जो बैक्टीरिया का जो एक्शन के कारण, यानी कि जो उसके सॉल्यूट्स होते हैं उसमें जो बैक्टीरिया का जो मतलब जो एक्शन होता है उससे उसका जो ऑर्डर होता है वो अमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है। अमोनिया ऑर्डर वो देता है। ऑर्डर मीन होता है स्मेल, ऑर्डर जिसे बोलते हैं ऑर्डर। ठीक है, तो ये होता है इसका मतलब जब फॉर्म होता है, यानी कि जब ये बन रहा होता है, यानी कि फॉर्म मतलब बन रहा, जब यूरिन बन रहा होता है तो यूरिन जो होता है स्ट्राइल होता है, ठीक है, स्ट्राइल होता है, कोई उसमें बैक्टीरिया वगैरह नहीं होते हैं और वो स्लाइटली एरोमेटिक होता है। But if allow to stand, if allow to stand मतलब अगर उसको थोड़ी देर रख लिया जाए या वो इस, अ, मतलब प्लेस कर दिया जाए तो इट, इट कैन बी, अ, जो it can on एनो अमोनिया ऑर्डर, अमोनिया ऑर्डर में वो हमें मतलब उसका फील होता है। Cause by the action of bacteria, किसके वजह से, जो बैक्टीरिया उसमें एक्शन करते हैं यूरिनरी सोल्यूट्स पे। फिर हो गया पीएच, तो जो urine pH is usually slightly acidic, जो यूरिन का पीएच होता है वो स्लाइटली कैसा होता है, ये देख रहे हैं एसिडिक होता है, अराउंड स्लाइटली एसिडिक होता है around 6। But change in body metabolism, जो हमारी बॉडी में मेटाबॉलिज्म होते रहते हैं, चेंजेस होता है और मतलब और कुछ जो सर्टन फूड्स होते हैं may cause it to be, uh, much more acidic, वो उसको क्या कर देते हैं, मच मोर एसिडिक कर देते हैं। यहाँ पे स्लाइटली एसिडिक था, यहाँ पे ज़्यादा एसिडिक हो जाता है, ठीक है। और स्पेसिफिक ग्रेविटी कितनी होती है, अगर देखें तो specific gravity of the pure water is 0.1, तो जो वाटर की स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है वो होती है 0.1, लेकिन जो specific gravity of the urine, uh, usually range of 1.001 to 1.035, ये इसकी स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है, जिसको आप लर्न कर लीजिए, इस, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। फिर है सोल्यूट्स, तो जो सोल्यूट्स होते हैं normally found in urine include sodium, potassium, iron, urea, uric acid, creatinine, ammonia, bicarbonate ions and various other enzyme. इसके संग संग और भी सारे कुछ एंजाइम्स भी, अ, मतलब अदर आयंस भी उसमें मिलते हैं, ठीक है, अगर उसकी हम बात करें सोल्यूट्स की, ओके। उसके बाद हो गया मिक्चुरेशन। मिक्चुरेशन और voiding is the act of emptying the bladder, okay, यानी कि ये जो एक्ट है मिक्चुरेशन का, इसका मतलब क्या है कि ब्लैडर का एम्प्टी होने का जो प्रोसेस है, उसका जो एक्ट है वही क्या है, मिक्चुरेशन है, जो, जो कि फील होता है हम लोगों को यूरिनेशन का। और हम लोग यूरिनेशन, हम यूरिन पास करते हैं जिससे हमारा ब्लैडर एम्प्टी होता है, वो जो है प्रोसेस चलता है वही मिक्चुरेशन है, ओके, यानी कि फीलिंग होना फिर उसको एम्प्टी करना। फिर है अक्यूमुलेशन, ठीक है, तो अक्यूमुलेशन में क्या होगा कि जो ऑर्डिनरली जो मतलब आमतौर पे देखा जाए तो ब्लैडर अप्रॉक्स 200 मिलीलीटर जो मतलब वो कैपेसिटी कलेक्ट होने तक का, यानी कि जब तक उसमें 200 मिलीलीटर यूरिन कलेक्ट नहीं होगा, यानी कि जब तक होता नहीं है पूरा तब तक you-, urine कलेक्ट करना वो कंटिन्यू रखता है, मीन वो जारी रखता है, ठीक है, मतलब वो क्या होगा उसमें अक्यूमुलेट होता रहेगा। ऑर्डिनरली the Bladder continues to collect urine until about 200 ml, ठीक है, जब तक कि 200 एम एल जो यूरिन है वो नहीं हो जाता है, वो, वो क्या करना, अक्यूमुलेशन करना अपना कंटिन्यू रखता है। ओके, उसके बाद हो गया एक्टिवेशन। एक्टिवेशन में क्या होता है कि एट अबाउट दिस पॉइंट जो होता है stretching of the bladder, bladder wall जो एक्टिवेट्स स्ट्रेच रिसेप्टर्स, मीन जो ये जो होती है क्या होता है, जो मतलब हम बोल सकते हैं कि एट अबाउट दिस पॉइंट जो ब्लडर की जो वॉल होती है, यानी कि एक इस पॉइंट पर कह सकते हैं कि जो ब्लडर की वॉल होती है उसमें क्या होता है, स्ट्रेचिंग की कैपेबिलिटी होती है, कैपेसिटी होती है। आपने देखा होगा बलून की तरह होता है, जैसे जैसे यूरिन उसमें फिल होगा वो स्ट्रेच होता जाएगा। तो जो वो जो ब्लडर की वॉल की जो स्ट्रेचिंग है वो क्या करती है, जैसे जैसे स्ट्रेच होता है तो स्ट्रेच जो रिसेप्टर्स होते हैं उनको वो एक्टिवेट करते हैं। उसकी जो वॉल की जो स्ट्रेचिंग है वो जो स्ट्रेच रिसेप्टर्स हैं उसको एक्टिवेट करते हैं, ठीक है, यानी कि उसको स्टिमुलेट करते हैं, एक्टिवेट करते हैं। ओके, फिर हो गया आ, ये ट्रांसमिशन। ट्रांसमिशन में क्या होता है कि impulses transmitted to the sacral region to spinal cord, ठीक है, जो इस इम्पल्सेस होती हैं वो स्पाइनल कॉर्ड के सैक्रल रीजन में क्या होती है, ट्रांसमिट होती है, and then back to the bladder. उसके बाद क्या होती है, वो ब्लडर के बैक में जाती है, किसके थ्रू, वाया द पेल्विक स्पिंग, ये जो स्पिंग जो कि स्प्लैंचनिक जो नर्व होती है, स्प्लैंचनिक नर्व जो होती है उसके, उसके थ्रू वो क्या होती है, जो ये क्या बोलते हैं इसको, जो ये नर्व्स होती है, ये देखिए impulses transmitted to the sacral region of the spinal cord, जो स्पाइनल कॉर्ड का जो सैक्रल रीजन होता है वहाँ से जो इम्पल्सेस वहाँ पे जो होती है इम्पल्सेस ट्रांसमिट होती है और कहाँ जाती है, and the back to the bladder, back bladder के बैक में जाती है। और फिर वहाँ से क्या होता है, जो पेल्विक इस जो पेल्विक स्पेंचनिक जो नर्व होती है उसके कारण जो ब्लडर होता है वो क्या होता है, to go into reflex contraction. उसमें क्या होंगे, रिफ्लेक्स कॉन्ट्रैक्शन होंगे। रिफ्लेक्स मतलब रिफ्लेक्स और आपने देखा ना रिफ्लेक्स होना, कॉन्ट्रैक्ट होना, तो ये वाला क्या होगा ब्लडर में जो होगा वो आ, उसमें ये स्टार्ट हो जाएगा, मतलब वो स्टिमुलेट होगा इसको करने के लिए। फिर है पैसेज। तो पैसेज में क्या होता है, एज द एज द जो कॉन्ट्रैक्शन बिकम स्ट्रॉन्ग, जैसे जैसे ये स्ट्रॉन्ग जो कॉन्ट्रैक्शन, जैसे अभी मैं बताया था रिलैक्सेशन एंड कॉन्ट्रैक्शन, तो ये कॉन्ट्रैक्शन क्या होते हैं स्टार्ट, जब जैसे जैसे स्ट्रांग होते हैं तो जो store urine in force pass Pass the internal urethral spectre sphincters into the upper part of the urethra. तो ये जो स्टोर्ड यूरिन होता है जो कि अभी ब्लडर में फुल हो चुका है या हो रहा है, जो फुल हो चुका है जिस वो वो क्या करता है, फोर्सफुली उसको क्या करता है, इंटरनल यूरिथ्रल स्फिंक्टर्स के थ्रू वहाँ पे वो क्या करेगा, into the upper part of the urethra में उसको पास करता है, ठीक है। फोर्स के साथ उसको उसमें पुश करता है एक तरीके से देखा जाए तो। जो यूरिथ्रा होती है ना, जो अपर अपर यूरिथ्रा जो ये sorry upper part of the urethra कहाँ पे होती है, आप मैंने बताया था आपको एनाटॉमी में, जंक्शन ऑफ दी जो ये ब्लडर होता है, ब्लडर और जो ये यूरिथ्रा होता है उसके बीच में जो जंक्शन होता है वहाँ पे होता है इंटरनल स्ट्रक्चर, ये सॉरी इंटरनल स्पिंक्टर्स। अब स्पिंक्टर्स क्या है आपको मालूम है ना, स्पिंक्टर इज अ सर्कुलर मस, जो muscles that normally maintain contraction of a natural body passage, ठीक है। जो न, जो बॉडी के जो पैसेज और ऑरिफिक होते हैं उसको नेचुरली क्या करती है वो कन, कन मतलब कंस्ट्रिक्ट कर देती है एक तरीके से, ठीक है। यानी कि एक आप ये भी समझ सकते हैं कि जो स्पिंक्टर्स होते हैं वो क्या होते हैं, एक तरीके से मस्क्यूलर रिंग होते हैं जो कि जो भी कोई भी ऑरिफिक होता है उसको कॉन्स्ट्रिक्ट करके रखते हैं, यानी कि क्लोज तरीके से क्लोज ही समझिए उसको, वो करके रखते हैं क्लोज, नहीं तो फिर जो यूरिन होगा वो क्या हो जाएगा, अपना आप ही बहता रहेगा। तो जब तक का वो स्पिंक्टर्स हेल्दी होते हैं, काम कर रहे होते हैं, तब तक का वो क्या होते हैं उसको क्लोज रखते हैं, ठीक है। जब तक कि हमारी कोई ऐसी रिक्वायरमेंट नहीं होती वो तब तक उसको क्लोज रखते हैं, जब तक कि उसको रिलैक्स करने की रिक्वायर नहीं होती, यानी कि उसको फ्री करने की रिक्वायरमेंट नहीं होती, तब तक वो उसको क्या रखते हैं, क्लोज रखते हैं। ये नॉर्मल फिजियोलॉजिकल फंक्शन होता है, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया कि जो ये यूरिथ्रल स्पिंक्टर्स हैं into the upper part of the urethra. तो इंटरनल स्पिंक्टर्स क्या करते हैं, जो यूरिथ्रा का जो अपर पार्ट होता है उसमें उसको क्या कर देते हैं, पुश कर देते हैं यूरिन को, जब उसके कॉन्ट्रैक्शन क्या हो जाते हैं, स्ट्रांग हो जाते हैं। फिर है एक्सटर्नल स्पिंक्टर्स। तो मैंने बताया था ना यूरिथ्रा में दो स्पिंक्टर्स होते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। तो जो एक्सटर्नल स्पिंक्टर्स होता है because of lower lower external sphincter is skeletal muscles and voluntary control. ये किसका बना होता है, क्योंकि ये जो होता है स्केलेटल मसल्स का बना होता है, तो ये क्या होता है, वॉलेंट्री कंट्रोल्ड रहता है, यानी कि हम इसको क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, जो एक्सटर्नल स्पिंक्टर्स होता है। और जो ये वाला होता है, मैंने आपको एनाटॉमी में बताया था, इसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते, ये इनवॉलेंट्री होता है, ठीक है। तो जो एक्सटर्नल स्पिंक्टर्स होता है वो वॉलेंट्री होता है, इसको हम क्या कर सकते हैं, we can choose to keep it close, ठीक है। हम चाहें तो उसको हम क्लोज रख सकते हैं और चाहे तो हम उसको ओपन कर सकते हैं। इट कैन बी रिलैक्स, यानी कि उसको रिलैक्स कर सकते हैं। So that urine is flushed from the body, जिससे कि यूरिन क्या हो जाएगा, अगर हमने उसको रिलैक्स कर दिया तो यूरिन क्या हो जाएगा, वो पास हो जाएगा। तो thank you guys for watching this video. Please like, share, comment and subscribe this channel and support. और बच्चों आप लोग ना कमेंट करते हैं ना लाइक करते हैं, तो अगर आपको थोड़ा भी कुछ इससे बेनिफिट होता है तो प्लीज़ लाइक भी करिए, कमेंट भी करिए, और जो नए व्यूवर्स हैं वो सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लें, क्योंकि उससे आप ही का बेनिफिट है। इसमें ज़रूर से कुछ ना कुछ लेक्चर मैं डालती रहती हूँ और डालते भी रहते हैं, उसको एक्सप्लेन भी करते हैं, साथ में नोट्स भी देते हैं। नहीं तो मैं तो सब हेडिंग लिख लिख के आपको जो सब हेडिंग है उसको टाइप करके एक्सप्लेन कर दूँ, लेकिन नोट्स आपको प्रोवाइड हो जाए इसलिए मैं फुल नोट्स उसमें देती हूँ। तो thank you for watching and good bye, take care.